हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों मेरा नाम Avinash Agarwal है। This is lecture number 54 for current affairs MCQs, जो कि आपको UPSC सिविल सर्विसेज के Prelims एग्जामिनेशन के अंदर बहुत ज्यादा मदद करेगा दोस्तों। Welcome to Unacademy's UPSC Articulate channel. If you can hear me, if the audio and video is clear, please give me a thumbs up in the comment section. दोस्तों आज के इस लेक्चर के अंदर हम इन 10 टॉपिक्स को डिस्कस करने वाले हैं आपके साथ, कुछ कॉन्सेप्चुअल, कुछ फैक्चुअल, कुछ इजी, कुछ difficult. It's a mixed bag of topics. हमारा एजेंडा है to discuss 10 high quality MCQs with you with prelims orientation, right. आपको डिटेल्ड नोट इस लेक्चर का will be available through my Telegram channel Unacademy underscore Avinash. वहां पर जाकर आपको सारे लेक्चर्स, टोटल 54 लेक्चर्स का पीडीएफ डाउनलोड करना चाहिए, पढ़ना चाहिए, रिवाइज करना चाहिए। फ्राइडे को मैं आपका टेस्ट लूंगा Current Affairs के ऊपर दोस्तों। This will be a free test जिसके अंदर सारे स्टूडेंट्स पार्टिसिपेट कर सकते हैं। 100 क्वेश्चंस हम Current Affairs के इस टेस्ट के अंदर सॉल्व करते हैं। So if you can hear me, the audio video is clear, please give me a thumbs up in the comment section. Let us begin our discussion. Friends, मैं आपको बताना चाहूंगा कि बहुत सारे फ्री लेक्चर्स आपके लिए बनाए जा रहे हैं, राइट। कई सारे एडुकेटर्स डेली बेसिस के ऊपर आपके लिए फ्री लेक्चर्स बना रहे हैं। आपको केवल Unacademy प्लेटफॉर्म पे आना है और उन लेक्चर्स का फायदा उठाना है दोस्तों। मैंने भी कई सारे फ्री लेक्चर्स आपके लिए बना रखे हैं जिनका डिटेल मैंने आपके सामने रख रखा है दोस्तों, राइट। रमेश सिंह सर की किताब है इंडियन इकोनॉमी की, चैप्टर बाय चैप्टर समरी उसकी मैंने आपको प्रोवाइड करी है। आपको इसका पूरा फायदा उठाना चाहिए दोस्तों। You should follow me on the app so that मेरे सारे लेक्चर्स के नोटिफिकेशन आपको मिल सके, राइट। सब्सक्राइब इनटू Unacademy दोस्तों, बहुत अच्छे से आपकी प्रिपरेशन होगी, बहुत अच्छे से। You can not believe कि कितने अच्छे अच्छे एडुकेटर्स है, कितने ज्यादा नंबर ऑफ एडुकेटर्स है और कितना रिच कंटेंट वो लोग आपके लिए क्रिएट कर रहे हैं। 21, 22, 23 के बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं दोस्तों फ्रॉम एट्थ ऑफ सितंबर। आपको इन बैचेस के अंदर जुड़ जाना चाहिए, बहुत अच्छे से आपकी तैयारी आगे बढ़ेगी। 1 ईयर बैच है दोस्तों, आप देख सकते हैं बाइलिंगुअल बैच है, हिंदी के अंदर बैच है, prelims plus mains test series वाला बैच है। लाइव क्लासेस आपको मिलेंगे through top educators. You can ask doubts, you can speak to educators in the class दोस्तों। सारे फीचर्स हमारे ऐप के अंदर मौजूद है, राइट। 7 मंथ्स, 2 मंथ्स, 3 मंथ्स का कंप्लीट ब्रेकडाउन हमने दिया है कि आपकी जर्नी कैसे आगे बढ़ने वाली है और ये सारी चीजों के अंदर आपको 10% डिस्काउंट मिलेगा यूजिंग कोड AVIUPSC दोस्तों, right. World physical geography, history, polity, economy, medieval geography, art and culture, environment, science and tech, international relations, post independence, ethics, governance, Indian society, internal security, disaster management, A to Z syllabus का कवरेज करवाया जाएगा। कौन करवाएगा उसका भी नाम आपके सामने देख रखा है। आप उनके फ्री लेक्चर्स देखिए, उसके बाद आप कन्विंस करिए अपने आप को कि हाँ मुझे फ्री लेक्चर्स में मजा आया, उसके बाद आप enrol करिए दोस्तों, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। 2 ईयर बैचेस के भी डिटेल आपके सामने रखे हैं, कंप्लीट ब्रेकडाउन की कौन से मंथ कौन से पीरियड के अंदर क्या चीज सिखाई जाएगी, कौन सी एनसीईआरटी, कौन सी किताब, कौन सी चीजें कौन सिखाने वाला है, ए टू जेड डिटेल आपको यहाँ पर दे रखा है। लक्ष्य बैच है हिंदी के अंदर, उसके अंदर भी पूरा का पूरा डिटेल आपको दे रखा है दोस्तों। कहीं पर भी इतनी ट्रांसपेरेंट तरीके से काम नहीं करा जा रहा है दोस्तों जितना Unacademy करने लग रही है दोस्तों आपके लिए। इसका आपको पूरा फायदा उठाना चाहिए। विजडम सीरीज आपके लिए चलाई जा रही है जिसके अंदर बहुत सारी अच्छी अच्छी बातें आपको करी जाने लग रही है, राइट।
रेज अ हैंड फीचर है जिसके माध्यम से आप एडुकेटर से क्लास में बात कर सकेंगे। प्लस एंड आइकॉनिक मेंबरशिप के फायदे एज वेल एज आपको लोन जो दिया जा रहा है उसका पूरा डिटेल आपके सामने यहाँ पर रखा है। दोस्तों 20 किताबें आपको दी जाएगी 1 ईयर प्लस Subscription के साथ। उस 1 ईयर प्लस Subscription के अंदर आपको जो है 100% सिलेबस कवरेज, स्टैटिक करंट ओरिएंटेशन की किताबें दी जाने वाली है। UPSC Combat में आपको एवरी संडे पार्टिसिपेट करना चाहिए जो कि नेशनल लेवल टेस्ट है दोस्तों। AVIUPSC कोड कर यूज करके पार्टिसिपेट करिएगा AVIUPSC at 11 AM on Sunday और देखिएगा कि आपकी नेशनल लेवल पे क्या रैंकिंग आती है दोस्तों। पहला क्वेश्चन आपके सामने आ गया है, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है दोस्तों। Consider the following statements regarding Indian Railways. Okay, पहला स्टेटमेंट यह है कि operating ratio is the sum that the transporter spends in order to earn a rupees revenue. Operating ratio का डेफिनेशन दे रखा है। What is operating ratio? It is the sum that the transporter यानी कि Indian Railways spends in order to earn a rupees revenue. Operating ratio is a key measure of efficiency with higher percentage indicating lower efficiency. तो हायर परसेंटेज अगर ऑपरेटिंग रेशियो का है so does it indicate lower efficiency और हायर एफिशिएंसी? दोस्तों ये आपको सोच के बताना है। Operating ratio of Indian Railways has increased drastically over the years. आपको सोच के बताना है कि कौन से स्टेटमेंट्स करेक्ट है दोस्तों। बिजनेस स्टैंडर्ड के अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट रिपोर्ट छपी है। उस रिपोर्ट के अंदर इंडियन रेलवेज के सारे के सारे कच्चे चिट्ठे को निकाल कर दिया गया है कि इंडियन रेलवेज का अकाउंट कैसा चलने लग रहा है, कितना प्रॉफिट में है, कितना प्रॉफिट में नहीं है, राइट, किस प्रकार से खर्चा होने लग रहा है, सारी चीजें आपको बताई गई है। उसी को बेस बनाकर ये क्वेश्चन आपको पूछा जा रहा है। Please share your answers for the first question. One of the most important question है दोस्तों। मैं आप लोगों को टाइम दे रहा हूं ताकि आप लोग अटेम्प्ट कर सके। Aman Gupta, your answer is 1A. Jalaj, your answer is 1A. दोस्तों please read the question again. What is operating ratio? It is the sum that the transporter spends in order to earn a rupees revenue. क्या ये स्टेटमेंट सही है? Operating ratio is a key measure of efficiency with higher percentages indicating lower efficiency. So higher percentage lower efficiency दिखाएगा या higher percentage higher efficiency दिखाएगा? And operating ratio of Indian Railways has increased drastically over the years. कौन से स्टेटमेंट्स करेक्ट है ये आपको बताना है। Preeti Parna, your answer is A. Aspirant, your answer is C. कई स्टूडेंट्स केवल ये ड्रास्टिकली को देखकर इसे एलिमिनेट कर रहे हैं दोस्तों। उनको आइडिया नहीं है कि क्या है क्या नहीं है, बट उनको लग रहा है कि ये एक्सट्रीम स्टेटमेंट है तो इसे एलिमिनेट कर दिया जाना चाहिए, राइट। ये एक स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग तरीका है दोस्तों आंसर की तरफ जाने का कि एक्सट्रीम स्टेटमेंट को उठाओ और उसको एलिमिनेट कर दो। आप इसमें फंस सकते हैं दोस्तों। हर एक्सट्रीम स्टेटमेंट गलत नहीं होता है। वन ए आंसर सही नहीं है दोस्तों, आप अपने आंसर चेंज कर लीजिए। Please select some other option, right. I request you to please reconsider your answer and again give the answer for this question. पहले क्वेश्चन का क्या आंसर होना चाहिए? Prashant, Jalaj, Preeti Parna as well as Aman Gupta. I request all of you friends to please change your answers and share something else दोस्तों, राइट। फ्रेंड्स यहाँ पर आंसर बनना चाहिए सी। तीनों स्टेटमेंट्स करेक्ट है। Let me give you the complete conceptual clarity दोस्तों। ये आपको जीएस थ्री में बहुत काम आएगा रेलवेज के बारे में अगर आपको बात करवाता है तो। रेलवे का अकाउंट क्या रिवील कर रहा है कि it is spending rupees 98 to earn rupees 100।
98 रुपीज स्पेंड करता है तो 100 रुपया कमाता है। बिजनेस स्टैंडर्ड का एनालिसिस क्या कह रहा है दोस्तों कि जो एक्चुअल ऑपरेटिंग रेशियो है वो और भी खराब है। What is operating ratio? Operating ratio is the money और it is the sum that you spend in order to earn a rupees revenue. एक रुपया कमाने के लिए आपने कितना पैसा खर्ची करा, राइट? 100 रुपया कमाने के लिए अगर आपने 98 रुपीज खर्ची करा तो आपका ऑपरेटिंग रेशियो क्या हो गया, 98, राइट? तो पॉइंट ये है दोस्तों कि जितना ज्यादा ये रेशियो हायर जाएगा, it is a key measure of efficiency, higher percentage indicating lower efficiency. Suppose कर लीजिए कि 100 रुपया कमाने के लिए आपने 96 रुपीज स्पेंड करा, या फिर आपने उसकी जगह पे 97 स्पेंड करा, या फिर आपने 98 स्पेंड करा, तो ये खराब होता जा रहा है। अगर आप परसेंटेज निकालेंगे मल्टीप्लाई बाय 100 करके तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ऑपरेटिंग रेशियो 96% आएगा कि 100 रुपया कमाने के लिए 96 रुपीज स्पेंड करा, 100 रुपया कमाने के लिए 97 रुपीज स्पेंड करा, 100 रुपया कमाने के लिए 98 रुपीज स्पेंड करा। तो जैसे जैसे आपका ये ऑपरेटिंग रेशियो का परसेंटेज बढ़ता जाएगा, यानी कि इनएफिशिएंसी है, यानी कि 100 रुपया कमाने के लिए अगर आपको 98 रुपीज, 99 रुपीज या 100 रुपया खर्ची करना पड़ रहा है, यानी कि आप बहुत खराब तरीके से अपना बिजनेस रन करने लग रहे हैं दोस्तों, राइट। ये चीज आपको क्लियरली समझ में आ गई है। अब मैं आपको एक और चीज, सबसे पहले आपकी काम की चीज दिखाता हूं। इंडियन रेलवे का जो ऑपरेटिंग रेशियो है वो डिटीरियोरेटिंग कंडीशन के अंदर है। 2012-13 के अंदर 100 रुपया कमाने के लिए 90 रुपया इंडियन रेलवे खर्चा करा करती थी। 2019-20 आते आते 100 रुपया कमाने के लिए 98 रुपीज हम लोग खर्चा करने लग गए हैं। ये रेलवे के आंकड़े हैं जो कि फर्जी आंकड़े हैं दोस्तों। अगर आंकड़ों के ऊपर सही नजर डाली जाए तो आपको समझ में आएगा कि एक्चुअल के अंदर आंकड़ा शुड बी 102 या 103, यानी कि 100 रुपया कमाने के लिए रेलवे स्पेंडिंग 102 रुपया, 103 रुपया रेलवे स्पेंड करने लग रहा है। यानी कि रेलवे जो है ऑपरेटिंग रेशियो आप दिखा सकते हैं, क्लियरली आपको दिखाई दे रहा है ऑपरेटिंग रेशियो से कि railway is running in a loss. आप यहां पर देख सकते हैं दोस्तों कि जो actual operating ratio and recalculated operating ratio है उसके अंदर देयर इज अ डिफरेंस, जो दिखाया जाने लग रहा है वो कम दिखाया जाने लग रहा है दोस्तों, राइट। और उसको अगर आप बराबर से कैलकुलेट करेंगे तो वो आपको प्रॉपरली दिखाई देगा दोस्तों, राइट। रेलवे के सारे फाइनेंस का पूरा डिटेल यहां पर दे रखा है, but before we discuss that detail मैं आपको ये क्वेश्चन वापस से दिखाना चाहता हूं और सारे स्टूडेंट्स एक बार जरा थम्स अप दे दीजिए अगर आपको कन्विंस हो गया है, राइट। यहां पर साफ लिखा हुआ है, इट इज साफ लिखा हुआ है यहां पर कि ड्रास्टिक इसमें चेंज आने लग रहा है रेलवे के अंदर। It is not surprising, right, it is not surprising that the operating ratio, right, has increased drastically over the years. 90 से अगर 98 आ जाता है तो वो बहुत ज्यादा ड्रास्टिक चेंज है दोस्तों, बहुत बड़ा चेंज आ जाता है ऑपरेटिंग रेशियो के अंदर। तो अगर आपको कन्विंस हो गए हैं कि आपको पहला स्टेटमेंट समझ में आ गए हैं, पहला क्वेश्चन समझ में आ गए हैं, तो प्लीज जरा एक थम्स अप दे दीजिए दोस्तों। All students are requested, Prashant, Preetiparna, Shripad, aspirant as well as Jalaj, I am asking you again कि is there any doubt in the first question? It is a very good question, right, जो कि कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी को आपकी टेस्ट करने लग रहा है। Okay, now let me explain the entire matter to you. सबसे पहली बात, आप ये फिगर के ऊपर आंकड़ा, ये फिगर के ऊपर आप नजर करिए, राइट।
रेलवे कैपिटल एक्सपेंडिचर अंडरटेक करता है, राइट। कैपिटल एक्सपेंडिचर अंडरटेक करने का पैसा कहां से आता है? इंटरनल रिसोर्सेज, मतलब खुद के पैसे कितने यूज करता है। तो आप यहां पर देखिए कि खुद का पैसा यहां पर अच्छा यूज कर रहा था, राइट, और अब यहां पर खुद का पैसा कुछ भी यूज नहीं कर रहा है क्योंकि खुद के पास कुछ पैसा ही नहीं बच रहा है। तो पहले कितना एक्स्ट्रा बजटरी रिसोर्स यानी कि कितना डेप्ट लिया करते थे, राइट, और अब कितना डेप्ट ले रहे हैं, बहुत ज्यादा डेप्ट लेने लग रहे हैं दोस्तों। आप देख सकते हैं कि डेप्ट का कंपोनेंट बढ़ गया है। So railway is relying more on डेप्ट and less on internal resources. Internal resources है ही नहीं दोस्तों, right. Passenger losses are overshadowing freight profit, right. Profit on freight services देखिए ऑरेंज कलर का है। तो एक टाइम था जब फ्रेट सर्विसेज के ऊपर प्रॉफिट काफी अच्छा था और डिफरेंस काफी ज्यादा था, यानी कि जो लॉस हो रहा था पैसेंजर सर्विस, आप जानते हैं कि जो पैसेंजर की टिकट्स हैं वो सस्ती टिकट्स है, सब्सिडाइज टिकट्स है, एक्चुअल कॉस्ट नहीं लिया जा रहा पैसेंजर से, राइट। तो पैसेंजर सर्विसेज में लॉस है और मालगाड़ी जो चलती है उसमें मुनाफा है, क्योंकि मालगाड़ी में जो पैसा लेना चाहिए उससे ज्यादा पैसा ले रहे हैं मालगाड़ी के अंदर, राइट। तो काफी डिफरेंस था, प्रॉफिट फ्रेट, फ्रेट सर्विस का प्रॉफिट ज्यादा था, पैसेंजर सर्विस का लॉस से काफी ज्यादा था। अब आप देख सकते हैं कि यहां पर उल्टी गंगा बहनी स्टार्ट होने लग रही है दोस्तों, कि जो लॉसेज है पैसेंजर सर्विसेज के ऊपर वो हावी होने लग गए हैं और वो प्रॉफिट को पूरी तरीके से खाने लग रहे हैं दोस्तों। उसी वजह से रीजन है दोस्तों कि रेलवे के पास इंटरनल रिसोर्सेज बच नहीं रहे हैं कि वो लोग स्पेंड कर सकें कैपिटल एक्सपेंडिचर के ऊपर खुद के पैसे से, राइट। सन्ड्री अर्निंग्स डिक्लाइन हो रहे हैं। सन्ड्री अर्निंग्स का मतलब ये कि रेलवे का इंफ्रास्ट्रक्चर है, रेलवे का एसेट है, उस पर मार्केटिंग कर सकते हो, उस पर एडवर्टीजमेंट कर सकते हो, लेकिन उसको भी हम बराबर ढंग से नहीं कर पा रहे हैं। एक्चुअल अमाउंट डिक्लाइन होने लग रहा है दोस्तों। जो रेलवे सब्सिडी बांटता फिर रहा है दोस्तों, नेट सोशल सर्विस ऑब्लिगेशन जिसे कहते हैं, जो नेट सोशल सर्विस ऑब्लिगेशन है उसका अमाउंट बढ़ते जाने लग रहा है और 45,000 करोड़ बढ़ चुका है दोस्तों वो अमाउंट। अगर आप बात करें कि net social service obligation as a percentage of revenue, कि अगर 100 रुपया कमाया तो उसमें से नेट सोशल सर्विस ऑब्लिगेशन में कितना खर्ची कर दिया, राइट। तो 2006 के अंदर वो छह रुपए, सिक्स परसेंट था कि अगर 100 रुपया कमाया तो नेट सोशल सर्विस ऑब्लिगेशन में 6 रुपया खर्ची कर दिया। अभी वो 26% हो चुका है दोस्तों कि 100 रुपया कमाया तो 26 रुपया स्पेंड कर दिया नेट सोशल सर्विस ऑब्लिगेशन के अंदर। तो this is the story of deteriorating finances of the railways, जिसको मैंने पूरा आपको यहां पर एक्सप्लेन करके दिया है। बिजनेस स्टैंडर्ड का शानदार आर्टिकल का कंप्लीट कवरेज आपको इस नोट के अंदर मिल रहा है, आपको इस नोट को डाउनलोड करना चाहिए दोस्तों। आई होप आपको ये सारी चीजें क्लियरली समझ में आ गई है दोस्तों, खासकर अगर आप बिगनर स्टूडेंट है कि रेलवे की हालत कितनी ज्यादा खराब है दोस्तों। यहीं पर आंसर बनना चाहिए C. Moving ahead to the second related concept दोस्तों, राष्ट्रीय रेल संरक्षण कोष के बारे में भी मैं आपको भी थोड़ी देर में बातें बताऊंगा दोस्तों, बहुत इंटरेस्टिंग बातें बताऊंगा। आप तब तक पहले ये क्वेश्चन का आंसर करिए कि कौन से स्टेटमेंट्स करेक्ट है रिगार्डिंग राष्ट्रीय रेल संरक्षण कोष। ये डेडिकेटेड फंड है for critical safety related works of Indian railways. ये लैप्सेबल फंड है announced in the budget 2017-18। Ministry of finance, ministry of railways एक इक्वल कंट्रीब्यूशन मेक करते हैं इन द फंड एनुअली। आपको बताना है कि कौन से स्टेटमेंट्स करेक्ट है दोस्तों। Please share your answers for the second question. आपके पास 30 सेकंड्स है दोस्तों, राइट। चलिए वेरी गुड।
Preetiparna, Shripaj, Aman, Jalaj, aspirant, right, as well as Prashant ji, please share your answers for the second question. Second question का आंसर बता दीजिए दोस्तों। राष्ट्रीय रेल संरक्षण कोष बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत इंपॉर्टेंट लर्निंग देने वाला हूं आपको दोस्तों। रेलवे इतना इनोवेटिव अकाउंटिंग कर रही है ना दोस्तों कि एक जगह से पैसा निकाल के दूसरी जगह पे दिखा दिया, दूसरी जगह से पैसा निकाल के तीसरी जगह पे दिखा दिया, यानी कि कुछ भी कुछ भी चलने लग रहा है दोस्तों। लिटरली स्पीकिंग कुछ भी कुछ भी चलने लग रहा है। उसी के अंदर ये राष्ट्रीय रेल संरक्षण कोष का भी नाम लिया गया है, तो ये भी एक टॉपिक इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में भी कवरेज होनी चाहिए दोस्तों। सेकेंड क्वेश्चन के अंदर तीन आंसर में तीन प्रकार के आंसर दिखाई दिए हैं। प्रशांत कह रहे हैं ए है, जलज कह रहे हैं डी है, राइट, और प्रमोद राम कह रहे हैं सी है, वन टू एंड थ्री है दोस्तों। और भी दो चार लोग जरा आंसर दे दीजिए, देखते हैं क्या वैरायटी आती है। श्रीपद कह रहे हैं सी आंसर होना चाहिए, अमन गुप्ता कह रहे हैं आंसर ए होना चाहिए, प्रीतिपर्णा आप भी आंसर दे दीजिए, right, Meenakshi, Pritiparna, right, aspirant what should be the answer over here. सारे स्टूडेंट्स जरा आंसर बता दीजिए एक बार सेकंड क्वेश्चन का answer. Everybody has to attempt दोस्तों, option of not attempting is not there. तो दोस्तों आंसर आप लोग most of you all are going in the wrong direction, most of you all are going in the wrong direction, right. Aspirant अपना आंसर चेंज कर लो, श्रीपद आपका आंसर गलत है, राइट, प्रशांत, प्रमोद आपके आंसर्स गलत है दोस्तों, राइट। यहां पर आंसर बनना चाहिए D. Why should the answer be D? क्योंकि ये नॉन लैप्सेबल फंड है, ये लैप्सेबल फंड नहीं है, और ऐसा नहीं है कि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस और मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे को इक्वल कंट्रीब्यूशन करना है, ऐसा नहीं है दोस्तों। पहले तो आप ये समझिए कि ये है क्या। राष्ट्रीय रेल संरक्षा कोर्स क्या है दोस्तों, कि रेलवे को प्रोटेक्शन, रेलवे की सेफ्टी को, रेलवे पैसेंजर्स की सेफ्टी को इंक्रीज करने के लिए हमने एक डेडिकेटेड फंड बनवाया था ताकि क्रिटिकल सेफ्टी रिलेटेड वर्क्स के ऊपर पैसे को खर्ची करा जा सके। ये नॉन लैप्सेबल फंड है, जो भी पैसा इसमें गया वो पैसा इसी फंड के अंदर रहेगा और यही पर्पस के लिए खर्चा होएगा। ऐसे नहीं कि पैसा गया और अगर खर्चा नहीं करा तो एक साल बाद उस पैसे को निकाल लेंगे। तो what is a lapsable fund, कि पैसा डाला एक साल के अंदर खर्चा नहीं हुआ, by the end of the financial year तो पैसे को ले लिया जाएगा वापस। नॉन लैप्सेबल फंड में पैसा डाल दिया तो उसे वापस लिया नहीं जाता है। तो ये नॉन लैप्सेबल फंड है, सत्रह अठारह के बजट में अनाउंस करा गया था। सेफ्टी फंड है दोस्तों, with corpus of more than one lakh crore करा, करना था over a period of five years, one lakh crore का कॉर्पस करना था। फाइनेंस मिनिस्ट्री हर साल पंद्रह हजार करोड़ रुपया इसके अंदर कंट्रीब्यूट करेगी। मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे को बोला था कि तुम पांच हजार करोड़ एवरी ईयर कंट्रीब्यूट करा, करा करो, राइट। रेलवे मिनिस्ट्री कंट्रीब्यूट नहीं कर पाई है क्योंकि रेलवे के पास पैसा ही नहीं है दोस्तों। तीन साल के अंदर पंद्रह हजार करोड़ रुपया देना था मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज को इस फंड के अंदर। मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज ने तीन साल के अंदर केवल साढ़े पांच हजार करोड़ रुपया इस फंड के अंदर दिया है क्योंकि उनके पास पैसा नहीं है दोस्तों। So this fund was established why? To accomplish zero accident mission by strengthening safety measures, right. Under this fund rail track renewal, upgradation, bridge rehabilitation वगैरह वगैरह पे काम करना था। तो ये सारी चीजें आप तो समझ गए हैं दोस्तों। तो आप यहां पर क्लियरली देख सकते हैं कि आपका आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों, डी वन ओनली होना चाहिए। इज दिस क्लियर दोस्तों? ये पेचीदा क्वेश्चंस है, आपको ये क्वेश्चंस को टैकल करना आना चाहिए। अब रेलवे क्या करने लग रहा है दोस्तों कि रेलवे के पास तीन फंड है, ठीक है।
एक तो डेप्रिसिएशन रिजर्व फंड है, एक पेंशन वाला फंड है और एक ये राष्ट्रीय रेल संरक्षण कोष है। तो पैसा यहाँ से निकाल के वहाँ, वहाँ से निकाल के यहाँ, इनोवेटिव अकाउंटिंग करके कैसे भी करके ऑपरेटिंग रेशियो को नीचे दिखाया जाने लग रहा है दोस्तों। तो राष्ट्रीय रेल संरक्षण कोष का भी जो है नेगेटिव प्रकार का मिसयूज चलने लग रहा है दोस्तों, इसीलिए ये न्यूज में था, इसीलिए इसकी पूरी जानकारी मैंने आपको दे दी है। ठीक है दोस्तों, moving ahead to the third question दोस्तों, ये भी अच्छे लेवल का क्वेश्चन है दोस्तों। इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विस सेंटर जो पहला हमारा आईएफएससी है, उसको हमने Gujarat international finance tech city gift city के अंदर एस्टेब्लिश करवाए हैं। उसी के संदर्भ में दो स्टेटमेंट्स आपको दिए हैं, आपको बताना है कि कौन से स्टेटमेंट्स करेक्ट है। At present domestic financial regulators namely RBI, SEBI, PFRDA, IRDA regulate the business in IFSC. Company setting up in GIFT are given 100% corporate tax exemption for 10 years. आपको बताना है कि कौन से स्टेटमेंट्स करेक्ट है। क्या हमने 100% corporate tax exemption for 10 years दिया है दोस्तों? आपको बताना है। क्या ये रेगुलेटर्स ऑपरेट कर रहे हैं, रेगुलेटर के तौर पे काम कर रहे हैं आईएफएससी में, या फिर कोई और बॉडी रेगुलेटर का काम कर रही है? आपको सोच के बताना है कि कौन से statements are correct over here. Third question का आंसर बता दीजिए दोस्तों। ये न्यूज में क्यों था? क्योंकि अभी गुजरात गवर्नमेंट ने क्या करा है कि जो गुजरात के अंदर आईएफएससी एस्टेब्लिश करा गया है गिफ्ट सिटी के अंदर, तो वो सारा का सारा गिफ्ट सिटी का जो भागदौड़ है वो गुजरात गवर्नमेंट ने अपने हाथों में ले लिया ताकि उसके कंस्ट्रक्शन को जो है तेजी से आगे बढ़ाया जा सके दोस्तों। इसीलिए ये न्यूज में था, इसीलिए इसको कवर करना जरूरी है, right. Please share your answer for the third question. Variety of answers दिखाई दे रहे हैं दोस्तों थर्ड क्वेश्चन के अंदर। जलज का आंसर डी है, प्रशांत कुमार का आंसर ए है, अमन गुप्ता का आंसर बी है दोस्तों। और तीन चार आंसर देख लेते हैं, फिर डिस्कस करेंगे। आज सारे क्वेश्चन के अंदर मैं आप लोगों को ये दिखा रहा हूं दोस्तों कि आप लोग अलग-अलग आंसर दे रहे हैं, बिकॉज डिफिकल्ट क्वेश्चन है दोस्तों। कल स्टार्टिंग के चार पांच क्वेश्चन थोड़े से इजी गिर गए थे तो मेरे को बिल्कुल भी मजा नहीं आया था दोस्तों। तो आज मैं सुबह थोड़ा सा और जल्दी उठा ताकि थोड़े से और ज्यादा घुमा घुमा के क्वेश्चंस बना के आपके सामने लाऊं दोस्तों, राइट। वैरायटी ऑफ आंसर्स दिखाई दे रहे, ए बी और सी दिखाई दे रहा है। यहाँ पर आंसर एक्चुअली दोस्तों ये मेरा भी आंसर थोड़ा सा मिस्टेक हो गया लिखने में, यहाँ पर बी आंसर मैं लिख देता हूं। यहाँ पर ये बी आंसर है। हमने एक डेडिकेटेड रेगुलेटर बना दिया है जिसका नाम है आईएफएससीए। एक अथॉरिटी बना दी है हमने आईएफएससी के लिए, और इस अथॉरिटी को हमने सारे रेगुलेटर्स के पावर, जितने भी रेगुलेटर्स हैं इंडिया के अंदर, सारे रेगुलेटर्स के पावर इस रेगुलेटर को दे दिए हैं। और सेकंड स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, therefore the answer to this question is 2 only. Let me explain the entire matter to you दोस्तों। यहां पर आंसर बी बनना चाहिए था, राइट। इंडिया का इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विस सेंटर है गांधीनगर के नजदीक में दोस्तों, राइट। और ये आगे बढ़ रहा है पेपर के ऊपर। Gujarat international finance tech city Modi ji का सपना था जो 2007 के अंदर देखा गया था, उसी सपने को अभी हम कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं दोस्तों। तो ये एक under construction central business district है जो कि अहमदाबाद और गांधीनगर के बीच में है। कॉन्सेप्ट बढ़िया है दोस्तों कि हाई क्वालिटी फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर बनाकर देना है ताकि फाइनेंस और टेक फर्म्स यहां पर रिलोकेट हो सके। मुंबई, बैंगलोर और गुड़गांव के अंदर भीड़ ज्यादा हो चुकी है दोस्तों, वहां पर कंपनियों को एस्टेब्लिश करने के अंदर मुश्किल आती है, पैसा भी ज्यादा लगता है, सारी चीजें को अंदर प्रॉब्लम आती है। तो फर्म्स अगर यहां पर आकर एस्टेब्लिश हो जाती है तो इकोनॉमिक एक्टिविटी इंडिया के अंदर और अच्छे से रीजनरेट हम कर पाएंगे दोस्तों।
यहाँ पर हमने special economic zone, entertainment zone, software technology park, सारी चीजें एस्टेब्लिश करवाई है, बढ़िया में बढ़िया। उसके बाद हमने क्या करे कि international finance service centre authority बनाए दोस्तों, इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विस अथॉरिटी, इसको 2020 में बनवाए हमने। हमने क्या करा, एक बिल लेकर आए और उसको हमने मनी बिल बनवा के पास कर दिया 2019 के अंदर फटाफट, ताकि राज्यसभा के अंदर वो गलती से अटक ना जाए दोस्तों, ठीक है। अब ये आईएफएससीए का रोल क्या है, ये एक यूनिफाइड अथॉरिटी है जो कि डेवलप करेगी, रेगुलेट करेगी financial products, financial services, financial institution in IFSC in India. तो ये जो गिफ्ट वाला आईएफएससी, ये पहला आईएफएससी है, और भी चार आईएफएससी बन सकते हैं दोस्तों। तो जितने भी आईएफएससी बनेंगे इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विस सेंटर्स, वहां पे जो भी फाइनेंशियल सर्विस प्रोडक्ट्स और इंस्टीट्यूशंस का रेगुलेशन का काम होगा वो आरबीआई, सेबी, पीएफआरडीए, इरडा नहीं करेगी, वो आपकी आईएफएससी करेगी दोस्तों, राइट। तो ये बेसिक जानकारी है, ये मैंने आपको बताया। उसके अलावा आईएफएससी जो गुजरात में सेटअप करा गया है उसको प्रमोट करने के लिए बहुत सारे स्टेप्स लिए जाने लग रहे हैं, राइट। जैसे हमने इंडिया का पहला international exchange, India international exchange को आईएफएससी के अंदर सेटअप करवाया, एक यूनिफाइड रेगुलेटर बनवाया जिसके बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। जो भी कंपनीज अपनी दुकान गिफ्ट सिटी के अंदर लगा रही है, अपनी एस्टेब्लिशमेंट गिफ्ट सिटी में एस्टेब्लिश कर रही है, 100% कॉर्पोरेट टैक्स एग्जेम्पशन मिलेगा फॉर 10 इयर्स, राइट। और ये आपको 10 इयर्स कौन से आपको 10 इयर्स चाहिए जिसमें आपको टैक्स नहीं पे करना है या कॉर्पोरेट टैक्स एग्जेम्पशन चाहिए, वो आप चुनेंगे। यानी कि 15 साल में से वो कौन से 10 साल होंगे जिसमें आप कोई कॉर्पोरेट टैक्स नहीं पे करना चाहते हैं, ये आप चुनेंगे दोस्तों, राइट। आईएलएनएफएस के साथ पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप प्रकार का गेम स्टार्ट करा था दोस्तों कि आईएलएफएस ने 49.99% स्टेक उठाया था इस प्रोजेक्ट के अंदर और इस प्रोजेक्ट को डेवलप करने में मदद कर रहा था। अब आप जानते हैं कि आईएलएफएस खुद डूब चुका है दोस्तों, तो फाइनली हमने क्या करा कि आईएलएफएस को बाहर निकाला और 50% स्टेक जो है वो गुजरात अर्बन डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन ने अपने हाथ में लिया है। यानी कि अब गुजरात गवर्नमेंट का कंप्लीट कंट्रोल है गिफ्ट के ऊपर, और गुजरात का जो ये urban development corporation as well as Gujarat maritime board है, ये पैसा डालेगा और एक्सेलरेटेड तरीके से इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करवाएगा दोस्तों। ये एक बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण टॉपिक है दोस्तों, इसके बारे में बहुत सारी न्यूज आइटम चलते रहते हैं। मैंने आपको बेसिक जानकारी क्लियर करवाई है, उसके बेसिस के ऊपर क्वेश्चन पूछा है, आप क्लियरली देख सकते हैं यहाँ पर आंसर बी है दोस्तों। जो मेरे से गलती हुई उसके लिए sorry. Moving ahead to the fourth question दोस्तों, एक और खतरनाक क्वेश्चन आपके सामने रखा है दोस्तों। उड़ीसा का केंद्रापारा डिस्ट्रिक्ट है, वो पहला डिस्ट्रिक्ट इंडिया के अंदर बना है दोस्तों जहां पर तीनों प्रकार के क्रोकोडाइल्स हमारे को देखने को मिल रहे हैं, gharial as well as salt water crocodile as well as मगर। अब मैंने आपके लिए मैच द फॉलोइंग प्रकार का क्वेश्चन बनाया, पेयरिंग पेयरिंग वाला क्वेश्चन बनाया कि स्पीशीज का नाम रखा और आपको बताना है कि उसका आईयूसीएन स्टेटस करेक्टली मैच्ड है कि नहीं है। तो इस घड़ियाल क्रिटिकली एंडेंजर्ड, इस salt water crocodile least concern, is मगर वल्नरेबल।
आपको सोच के बताना है दोस्तों कि फोर्थ क्वेश्चन का आंसर क्या होना चाहिए। और स्टूडेंट्स को एग्जाम के अंदर भयभीत करने के लिए जानबूझ के फालतू डेटा डाल दिया जाता है डराने वाला, कि स्टूडेंट एक मिनट तो यही देखता रह जाएगा कि हाय राम, ये तो नाम मैंने कभी सुना ही नहीं है। आपको क्या मतलब है, ये नाम को आप इग्नोर करो, आप घड़ियाल पे फोकस करो और उसके स्टेटस पे फोकस करो, सॉल्ट वाटर पे फोकस करो, स्टेटस पे फोकस करो, मगर पे फोकस करो, वल्नरेबल पे फोकस करो। तो जानबूझ के एग्जामिनेशन के ऊपर अंदर दोस्तों जानबूझ के एक्स्ट्रा डेटा डाला जाता है क्वेश्चन के अंदर, जो कि बड़ा खतरनाक लगने वाला डेटा होता है, जिसका कोई रेलेवेंस नहीं होता है, लेकिन जानबूझ के डाला जाता है ताकि स्टूडेंट उसको देखकर अपना टाइम बर्बाद करे दोस्तों। तो आप लोग इस ट्रैप के अंदर मत फंसीएगा। Please share your answers for the fourth question, right. चलिए, जलज, प्रशांत, लकी, आप सब लोगों के आंसर्स डी आ रहे हैं। सारे स्टूडेंट्स अपना आंसर बता देंगे दोस्तों। अमन गुप्ता, आपका भी आंसर डी है। चलिए, बहुत बढ़िया दोस्तों, राइट। बड़ा आसानी से आप लोगों को फंसाया जा सकता है, राइट। ये वल्नरेबल यहाँ होना चाहिए और ये लीस्ट कंसर्न यहाँ होना चाहिए, ये पॉसिबिलिटी है। सोच के बताइए what is the right answer over here. Are you sure that the answer is D? 100% sure है दोस्तों आप लोग कि यहां पर उल्टा पुल्टा नहीं करा गया है? Are you 100% sure? Kalpesh, Richa, Tanya, Lucky, Pramod, please join the Telegram channel Unacademy underscore Avinash and download the note. Are you 100% sure? चलिए, very good. If you are 100% sure, very good, the answer should be D. आप लोग का आंसर करेक्ट है दोस्तों। केंद्रपारा डिस्ट्रिक्ट का डेवलपमेंट मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। It has become home to all three species. Down to earth का शानदार आर्टिकल है, राइट। क्या हुआ है दोस्तों, भीतर कनिका नेशनल पार्क है जो कि केंद्रपारा डिस्ट्रिक्ट के अंदर लोकेटेड है, वहां पे एक बेबी घड़ियाल मिला है। As a result of which अब वहां पर तीनों प्रकार के स्पीशीज आपको मिल रहे हैं। It is also the home for salt water crocodile. 2016 के अंदर हमने मगर को भी रेस्क्यू करा था दोस्तों। Gharial salt water crocodile conservation programme was first implemented in Odisha in 1975. Magar conservation programme was also started 75 के अंदर। Union Ministry of Forest in collaboration with UNDP ने स्टार्ट करा था crocodile breeding and rearing project in Dangamala within Bhitarkanika दोस्तों। घड़ियाल का पूरा डिटेल दे रखा है, ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड है। मगर का पूरा डिटेल दे रखा है, ये वल्नरेबल है, राइट। सॉल्ट वाटर का पूरा डिटेल दे रखा है, ये लीस्ट कंसर्न है। बेस्ड अपॉन दिस इंफॉर्मेशन आपको क्लियरली समझ में आ रहा है दोस्तों that the answer to this question should be D दोस्तों, right. Moving ahead to the fifth question. Easy question है दोस्तों, सब लोग फटाफट आंसर कर सकते हैं देखते ही। Annual meetings of Eastern Economic Forum take place in which of the following countries? Japan, China, South Korea या फिर Russia. Summits, conferences and convention से रिलेटेड एक आध सवाल पूछ सकते हैं दोस्तों। कुछ सवाल पेपर में भी इजी आते हैं, तो एक सवाल मैंने भी आप लोगों के लिए इजी सवाल बना के रखा है। Please share your answers for the fifth question. Okay, चलिए Jalaj, your answer is D. Shripad, Kalpesh, Richa, please like and share this session with one of your good friends जो कि तैयारी कर रहे हैं। फिफ्थ क्वेश्चन का आंसर सब लोग बता दीजिए, right. What should be the answer for the fifth question?
दोस्तों मैं बताना चाहूंगा कि अगर आप रेगुलेटरी बॉडीज की तैयारी कर रहे हैं, आरबीआई नाबार्ड की तैयारी कर रहे हैं, तो आज मेरा एक कोर्स स्टार्ट होने वाला है जिसमें मैं A to Z government schemes cover करवाने वाला हूं। ये कोर्स 12:15 पीएम के ऊपर स्टार्ट होगा। आज उसका पहला लेक्चर होगा। आपको उस कोर्स में जुड़ना चाहिए और उसका बेहतरीन फायदा उठाना चाहिए। अगर आप एनसीईआरटी पढ़ना चाहते हैं, बेसिक लेवल से तैयारी करना चाहते हैं, तो एक एनसीईआरटी का कोर्स भी ऑन गोइंग है। 6 पीएम पे एनसीईआरटी की क्लासेस करता हूं दोस्तों। तो ये मेरे ऑन गोइंग कोर्सेज हैं, इनका आपको पूरा फायदा जरूर उठाना चाहिए। फिफ्थ क्वेश्चन का आंसर इज डी, रशिया के अंदर होता है दोस्तों। रशिया के अंदर एक जगह है व्लादिवोस्टोक, व्लादिवोस्टोक करके शहर है, वहां पर ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम की मीटिंग एनुअली होती है। अभी वर्चुअल वर्चुअल कर रहे हैं बिकॉज ऑफ ऑब्वियस रीजंस। ये जो ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम है इसे 2015 के अंदर एस्टेब्लिश करा गया था। Every year in Vladivostok Russia इसकी मीटिंग होती है। ये एक प्रकार का डिस्कशन है दोस्तों, world economy, regional integration, industrial technological sectors पे डिस्कशन है, राइट। ये जो बिजनेस प्रोग्राम है ये बेसिकली रशिया का इनिशिएटिव है ताकि इंटरनेशनल इंटीग्रेशन बढ़ाया जा सके उस पर्टिकुलर रीजन के अंदर दोस्तों। इंडिया रशिया के एनर्जी टाइज बड़े डीप टाइज है दोस्तों। रशिया लार्जेस्ट इन्वेस्टमेंट डेस्टिनेशन है इंडिया के ऑयल एंड गैस कंपनियों ने रशिया की ऑयल फील्ड में बहुत पैसा लगाया है। साखालिन वन, वैनकॉर, तास यूरियाक, ये नाम आपको मालूम होने चाहिए दोस्तों। सोलह बिलियन डॉलर, सोलह बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट इंडिया की कंपनियों ने रशिया में करा है। वन बिलियन डॉलर इज मोटा मोटी सात हजार करोड़। तो आप समझ सकते हैं दोस्तों कि एक लाख करोड़ प्लस का इन्वेस्टमेंट हमारी कंपनियों ने रशिया के अंदर करा है। एंड रशिया भी लार्जेस्ट इन्वेस्टर है इंडिया के ऑयल एंड गैस सेक्टर के अंदर, हजारों करोड़ रुपया रशिया ने लगा दिया है। आप समझ सकते हैं कि बहुत इंपॉर्टेंट है रशिया, तो हमने स्ट्रेटेजिक इकोनॉमिक डायलॉग एस्टेब्लिश कर दिया है। तो एमओयू साइन करा between NITI Aayog and ministry of economic development Russia की, राइट। और 2018 के अंदर हमने इस प्रकार के डायलॉग को सेटअप करा ताकि इंपॉर्टेंट प्रॉमिसिंग एरियाज जिसके अंदर bilateral trade, economic investment cooperation relation को इंप्रूव करा जा सके, उस पर काम करा जा सके दोस्तों। तो रशिया के ऊपर आपको जीएस टू में कभी भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, सारी इंफॉर्मेशन आपके काम आएगी। Moving ahead to question number 6, तीन स्टेटमेंट आपके सामने रखे हैं रिलेटेड टू डिजीज, आपको बताना है कि कौन से स्टेटमेंट्स करेक्ट है। Only those pathogens can be eradicated that don't have animals as a reservoir. Malaria and chickenpox are endemic diseases, unlike smallpox which has been eradicated. In case of coronavirus disease, it will continue to circulate as it is present in the animal reservoir. आपको रीड करके आराम से सोच के बताना है कि कौन से स्टेटमेंट्स करेक्ट है, right. Only those pathogens can be eradicated that don't have animals bracket में another species as a reservoir. क्या ये ओनली करेक्ट है दोस्तों? मलेरिया चिकन पॉक्स एंडेमिक है, क्या ये करेक्ट है? Smallpox has been eradicated, is this correct? In the case of coronavirus disease it will continue to circulate as it is present in the animal reservoir. क्या स्मॉल पॉक्स इरेडिकेट हो चुका है या फिर रिजरेक्ट हो चुका है दोस्तों, वापस आ चुका है? आपको सोच के बताना है कि कौन से स्टेटमेंट्स करेक्ट है। Please select your answer for the sixth question, right. चलिए सिक्स्थ क्वेश्चन के अंदर दोस्तों वैरायटी दिखाई दे रही है। Lucky Kumar is saying that the answer should be A.
Aspirant as well as Aman, you are saying that the answer should be C. Okay, Shripad is saying that the answer should be A. Ajit, Prashant, you are saying that the answer should be A. Very good दोस्तों, आप सब लोगों के आंसर्स गलत है, आंसर शुड बी सी. तीनों स्टेटमेंट्स यहाँ पर करेक्ट है। Let me explain the entire matter to you. जो सौम्या स्वामीनाथन है, जो डब्ल्यू एच ओ के चीफ साइंटिस्ट हैं, उन्होंने कहा है कि कोरोना वायरस इंडिया के अंदर एंडेमिसिटी के तौर पे बढ़ रहा है, एंडेमिसिटी की तरफ बढ़ रहा है। व्हाट इज एंडेमिसिटी का मतलब दोस्तों? एंडेमिसिटी का मतलब यह है कि एक पर्टिकुलर इलाके में अगर कोई प्रकार का इन्फेक्शन ऑल द टाइम पाया जाता है, ऑल द टाइम, तो उसे हम एंडेमिसिटी कहते हैं दोस्तों, उसे हम एंडेमिसिटी कहते हैं, राइट। तो अब कैसा होने लग रहा है कि सम फॉर्म ऑफ एंडेमिसिटी आ रही है because low to moderate level का ट्रांसमिशन हमेशा रहने वाला है कोरोना वायरस का, जैसे कोल्ड का, फ्लू का, मलेरिया का रहता है कि low to moderate level transmission, वो शायद ऐसा रहेगा कि कोरोना का low to moderate level transmission रहेगा ही रहेगा। अभी शाहिद जमील जो कि एक बहुत ही लीडिंग विरोलॉजिस्ट है, उन्होंने ये कहा है दोस्तों कि कोई भी चीज एंडेमिक कब होती है, जैसे इन्फ्लुएंजा एंडेमिक है, राइट, लेकिन जो स्मॉल पॉक्स है उसे इरेडिकेट कर दिया गया, यानी कि वो एंडेमिक नहीं है। तो कोई भी चीज एंडेमिक कब रहती है? जब वो ऑल द टाइम प्रेजेंट रहती है, और जिस चीज को इरेडिकेट कर दिया जा सकता है वो एंडेमिक नहीं रहती जब उसको इरेडिकेट कर दिया। अब जैसे for example malaria, chicken pox ये एंडेमिक है क्योंकि इन्हें इरेडिकेट नहीं करा जा सकता, लेकिन जो स्मॉल पॉक्स है उसे इरेडिकेट कर दिया। तो कौन से पैथोजन है, कौन से वायरसेस है या कौन से बैक्टीरिया है, कौन से प्रकार के पैथोजन है जिससे इरेडिकेट कर सकते हैं, जिनका केवल ह्यूमन के अंदर बेस है, यानी कि आप में हम में बेस है, एनिमल में बेस नहीं है। सिंस सिर्फ ह्यूमन में बेस है तो ह्यूमन में से निकाल दिया तो उसको हमने खत्म कर दिया। एनिमल में बेस है तो अब एनिमल को पकड़ के कैसे वैक्सीनेट करेंगे, राइट। तो अब जैसे फॉर एग्जांपल ले लीजिए स्मॉल पॉक्स और पोलियो के अंदर केवल ह्यूमन के अंदर वो पाया जाता है, ह्यूमन वायरस है। तो सिंस वो ह्यूमन वायरस है सो उसे इरेडिकेट करना पॉसिबल है। लेकिन रिंडर पेस्ट और ये प्रकार के जैसे कोरोना वायरस है, इनका एनिमल के अंदर बेस है दोस्तों, बैट्स के अंदर बेस है, कैटल के अंदर बेस है, कैमल्स के अंदर बेस है, सीवर कैट्स के अंदर बेस्ड है। तो अगर इनका बेस एनिमल्स के अंदर है तो इन्हें इरेडिकेट नहीं करा जा सकता है। यानी कि कोई भी वायरस पैथोजन जिसका एनिमल रिजर्वायर है, जिसके अंदर एनिमल के अंदर बेस है, वो वापस से ह्यूमन बींग्स के अंदर आ सकता है जब ह्यूमन बींग्स की इम्यूनिटी कम होती है दोस्तों। तो कोरोना वायरस के केस के अंदर क्या होएगा कि it will continue to circulate, why? Because उसका एनिमल बेस है, राइट। तो हमारे को हमेशा प्रोटेक्ट करना रहेगा, वैक्सीनेशन करते रहना पड़ेगा। जब तक वैक्सीनेशन का असर रहेगा तब तक कोरोना वायरस हमारे से दूर रहेगा, और जैसे ही वैक्सीनेशन का असर कम हो जाएगा या इम्यूनिटी कमजोर हो जाएगी तो वो एक सिम्टोमेटिक इन्फेक्शन के तौर के ऊपर हमारे पास आ जाएगा। It will not be called a disease, eventually वो एक छोटा मोटा इन्फेक्शन बन के रह जाएगा, लेकिन थोड़ा टाइम है, जब तक वो स्टेज आएगा तब तक वो स्टेज आने में थोड़ा सा टाइम है। Now based upon this entire understanding, पहला statement, only those pathogens can be eradicated that don't have animal as a reservoir, this statement is correct, हमने पढ़ा। Malaria, chicken pox are endemic, ये भी हमने पढ़ा। Small pox has been eradicated, ये भी हमने पढ़ा।
In case of corona virus disease it will continue to circulate as it is present in the animal reservoir. ये भी हमने पढ़ा क्योंकि उसे एलिमिनेट नहीं करा जा सकता है बिकॉज वो ओनली ह्यूमन वायरस नहीं, वो एनिमल में भी पाया जाता है। तो अगर आपको समझ में आ गया कि तीनों स्टेटमेंट्स करेक्ट है तो प्लीज एक थम्स अप दे दीजिए दोस्तों, सारे स्टूडेंट्स दोस्तों, Kalpesh aspirant as well as Jalaj, Preetiparna, Pramod, Aman, Prashant, Ajit, Lucky, if you have understood जो भी मैंने आपको अभी यहां पर एक्सप्लेनेशन दिया, please give me a thumbs up. If there is a doubt please ask the doubt, right. Moving ahead to the seventh question दोस्तों, सातवें क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। एक और अच्छे लेवल का क्वेश्चन बना के आपके सामने रखा है। प्रेसिडेंट्स कलर टर्म न्यूज में देखा गया था हाल फिलहाल के अंदर, लास्ट वीक के अंदर। इसी प्रेसिडेंट्स कलर के बारे में आपको तीन स्टेटमेंट दिया, आपको बताना है कि कौन से स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं। ये एक अवार्ड है यार, it is bestowed on a military unit in recognition of exceptional service rendered to the nation both, both in peace and in war. Indian Navy was the first Indian armed force to receive the President's Color. This award can also be awarded to state and UT police forces. आपको सोच के बताना है कि कौन से स्टेटमेंट्स करेक्ट है दोस्तों। Please share your answers for the seventh question दोस्तों। एक और शानदार लेवल का क्वेश्चन है रिलेटेड टू प्रेसिडेंट्स कलर। ये एक प्रकार का अवार्ड है। वैसे तो छोटे मोटे अवार्ड्स के बारे में मैं बात नहीं करता दोस्तों, आप लोग जानते हैं कि फालतू टॉपिक है UPSC पॉइंट ऑफ व्यू से, राइट। लेकिन प्रेसिडेंट्स कलर बहुत ज्यादा प्रेस्टिजियस अवार्ड है दोस्तों, इसे इग्नोर नहीं कर सकते थे, इसीलिए इसका कवरेज करवा रहा हूं दोस्तों। आप विश्वास रखिए कि सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक से रिलेटेड आपको MCQs करवाए जाएंगे, आपको बस डेली बेसिस के ऊपर इस एक्सरसाइज के अंदर पार्टिसिपेट करना है दोस्तों, right. Please share your answers, right. चलिए, जलज ने स्किप कर दिया, बहुत अच्छा करा। प्रशांत आपने सेवेंथ क्वेश्चन का आंसर ए दिया। Richa, Kalpesh, Pramod, Prashant, aspirant, Pritiparna, please share your answer. Aspirant आपका आंसर सी है। Okay, I will wait for some more answers. जल्दी जल्दी आंसर दे दीजिए दोस्तों आप लोग। I will wait for some more answers. Okay, Pramod का आंसर डी है, अमन का आंसर डी है, राइट। फ्रेंड्स यहां पर जो आंसर बनना चाहिए, right, that should be D, 1 2 and 3। कई स्टूडेंट्स क्या करेंगे कि इसको देखकर एलिमिनेट कर देंगे, सिर्फ इसको देखकर एलिमिनेट कर देंगे, आप लोग गलत ट्रैप में फंस जाएंगे दोस्तों। जानबूझ के मैंने ये स्टेटमेंट को यहां पर डाला है, ये आपको फंसाएगा क्योंकि आप इसको एलिमिनेट करोगे तो ये मैंने आपके लिए बेट रखा है यहाँ पर कि आपको लगेगा अरे इतना इजी क्वेश्चन है, थर्ड क्वेश्चन, थर्ड स्टेटमेंट गलत है, इसको एलिमिनेट मारो, आंसर ये लगा दो, कुछ देखने की जरूरत नहीं है। तो ये आपको फंसाने के लिए बेट है और यही आपका ट्रैप है, इसी के अंदर आप लोग फंसोगे। क्यों आप लोग इसके अंदर फंसोगे? क्योंकि यही स्टेटमेंट जो है करेक्ट है। ये विकीपीडिया के अंदर से मैं निकाल के लाया हूं। आप देख सकते हैं कि president's colour has been given to state and UT forces, police forces, president's colour have been given to forces working under various ministries, president's colour has been given to Indian armed forces, has been given to Indian coast guard, India की आर्मी की battalion, regiments of Indian armoured corps, right, air force, navy. तो आप देख सकते हैं कि state and UT police forces को भी दिया जाता है दोस्तों। तो ये प्रकार के बेट एंड ट्रैप से आपको फंसना है कि जानबूझ के एक गलत स्टेटमेंट जो कि आपको ऑब्वियसली गलत लग रहा है वो सही होगा, वो रखा जाता है क्वेश्चन के अंदर, उसको आप एलिमिनेट करके आंसर सिलेक्ट करते हो और आंसर कोई और डायरेक्शन में चला जाता है दोस्तों, आपके मार्क्स कट जाते हैं। ये प्रकार के गलतियों से आपको एग्जामिनेशन में बचना है दोस्तों, right. What is president's colour? ये मिलिट्री यूनिट के ऊपर बिस्टाव करा जाता है for exceptional service during peace and war, right. Naval aviation को दिया जाने लग रहा है। नेवल एविएशन का भी पूरा डिटेल यहाँ पर दिया है कि इंडियन नेवल एविएशन क्या है दोस्तों। Indian navy was the first Indian armed force जिसे प्रेसिडेंट्स कलर दिया गया था राजेंद्र प्रसाद द्वारा इन 1951 दोस्तों। सब्सिक्वेंटली नेवी के बहुत सारे यूनिट्स को प्रेसिडेंट्स कलर का अवार्ड मिला है दोस्तों। नेवी का इसका southern naval command, eastern naval command, western naval command, eastern fleet, western fleet, submarine arm, INS Shivaji, Indian naval academy, सबको प्रेसिडेंट कलर मिल चुके हैं दोस्तों, राइट। इंडियन नेवल एविएशन का पूरा कच्चा चिट्ठा यहाँ पर रखा है, राइट। सारा मैटर आपको एक्सप्लेन करने के बाद बहुत इंपॉर्टेंट मैंने आपको ट्रिक समझाई है दोस्तों कि ये बेट और ट्रैप के इसके अंदर से आपको बच के चलना है दोस्तों। Answer to this question was D. Moving ahead to the eighth and ninth UPSC question दोस्तों, डिजिटल सिग्नेचर के ऊपर क्वेश्चन है, please share your answer. What is digital signature? It is an electronic record that identifies the certifying authority issuing it. It is used to serve as a proof of identity of an individual to access information or serve on internet, right? It is an, अच्छा ये थर्ड स्टेटमेंट को जरा यहाँ पर से पढ़िए मत, है ना, don't read it from here, यहाँ से रीड करिए। An electronic method of signing an electronic document and ensuring that the original document is unchanged. तीन स्टेटमेंट आपको पढ़ के बताए हैं। पहला स्टेटमेंट ये है दोस्तों, राइट, कि एक इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड है दैट आइडेंटिफाई करता है सर्टिफाइंग अथॉरिटी को। ये दूसरा स्टेटमेंट है और ये तीसरा स्टेटमेंट है। ये 2019 का UPSC का एक्चुअल क्वेश्चन है related to science and technology, right. चलिए Vishal, you are in 10th class, very good, बहुत अच्छी तैयारी कर रहे हो आप, राइट। Current Affairs कोई भी ईयर से आप पढ़ सकते हो, 10th, 11th, 12th। आप जितना ज्यादा Current Affairs पढ़ोगे उतना ज्यादा आपकी ओवरऑल अंडरस्टैंडिंग इंप्रूव होएगी विशाल, वेरी गुड, राइट। चलिए बहुत अच्छा है दोस्तों। एट्थ क्वेश्चन का answer should be D, 1, 2 and 3, right. Digital signature certificates, they are digital equivalent of physical और पेपर सर्टिफिकेट, राइट। अब certificate serves as proof of identity. Exam, अब ये डिजिटल एक सर्टिफिकेट ही है, तो ये proof of identity of an individual for a certain purpose, right. Likewise digital certificate can be presented electronically, prove your identity, access your information, right, on the internet and to sign the documents digitally. तीनों स्टेटमेंट्स करेक्ट है, right. Certifying authority issue identifies the certifying authority, obviously क्योंकि सर्टिफिकेट है भैया, किसी ने तो इशू करा रहेगा सर्टिफिकेट, ये प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी, ये इंफॉर्मेशन एक्सेस करवाता है, you can sign the documents. ज्यादा ओवर थिंकिंग की रिक्वायरमेंट नहीं थी यहाँ पर। Answer is 1, 2 and 3। Moving ahead to the ninth question, UPSC का एक्चुअल क्वेश्चन है दोस्तों 2019 का। In the context of wearable technology, which of the following tasks are accomplished by wearable devices? Location identification, sleep monitoring, assisting hearing impaired person. तो जो वेरेबल टेक्नोलॉजी है वो पर्सन को कैसे असिस्ट करती है ये आपको बताना है। This is the ninth question. Please share your answers for the ninth question.
Aman, Jalaj, Shripad, aspirant, Kalpesh and all others, please share your answers for the ninth question. Ninth question के अंदर भी आप लोग आंसर मेजोरिटी डी लगाने वाले हैं, मैं जानता हूं आंसर यहाँ पर डी है दोस्तों, राइट। वेरेबल टेक्नोलॉजी के सारे चीजें आपको यहाँ पर बता रखी है, all the options are correct. इसको आप लोग नोट को डाउनलोड करके पढ़ेंगे, नोट को आपको अभी का भी डाउनलोड करना है from Unacademy underscore Avinash. Moving ahead to the tenth difficult question दोस्तों, खतरनाक क्वेश्चन है। फेसबुक की जो लिब्रा क्रिप्टो करेंसी है वो क्या है? फिएट कोलैटरलाइज्ड स्टेबल कॉइन है, कमोडिटी कोलैटरलाइज्ड स्टेबल कॉइन है, क्रिप्टो कोलैटरलाइज्ड स्टेबल कॉइन है, नॉन कोलैटरलाइज्ड स्टेबल कॉइन है। फेसबुक की जो लिब्रा क्रिप्टो करेंसी का कंसेप्ट लास्ट अक्टूबर नवंबर के अंदर न्यूज में चला था, लास्ट अक्टूबर नवंबर में, वो क्या है? क्या वो फिएट कोलैटरलाइज्ड स्टेबल कॉइन है, कमोडिटी कोलैटरलाइज्ड स्टेबल कॉइन है, क्रिप्टो कोलैटरलाइज्ड स्टेबल कॉइन है या फिर नॉन कोलैटरलाइज्ड स्टेबल कॉइन है? Please share your answers for the tenth question, right. बड़े कॉन्फिडेंस के साथ आप लोग टेंथ क्वेश्चन का आंसर ए लगा रहे हैं। जलज का आंसर ए है, लास्ट स्टैंड का आंसर ए है। All of you please share your answers. Do like and share this session दोस्तों, कंजूसी मत करिए, आपको लाइक देने में कुछ नहीं जाएगा, राइट। चलिए टेंथ क्वेश्चन का आंसर लगा दीजिए। कल्पेश का आंसर इज सी, श्रीपद का आंसर इज डी, प्रशांत का आंसर इज ए, अमन का आंसर इज डी। यहां पर आंसर इज ए। ये फिएट कोलैटरलाइज्ड स्टेबल कॉइन है दोस्तों, फिएट कोलैटरलाइज्ड स्टेबल कॉइन है, क्रिप्टो करेंसी आपकी ये। सो व्हाट इज फेसबुक का लिब्रा? लिब्रा फेसबुक का लिब्रा एक क्रिप्टो करेंसी है जो कि लॉन्च करने की लोग कोशिश कर रहे हैं, right. So Geneva based Libra association will issue and govern Libra plans to launch a single digital coin. Libra को अनवेल करा गया था 2019 के अंदर, राइट। रेगुलेटर से परमिशन नहीं मिली थी तो उसको जो है स्केल डाउन करके लॉन्च कर रहे हैं दोस्तों। Libra association, Facebook is also members, ये they are seeking to take a go ahead from Switzerland market watchdog ताकि ये स्टेबल कॉइन को इशू कर सके, right. It is a issue of series of stable coins backed by individual traditional currencies. तो what is stable coin? Stable coin एक प्रकार का क्रिप्टो करेंसी है जो कि अटेम्प्ट करेगा to peg their market value to some external reference, यानी कि ये स्टेबल कॉइन है, इसकी वैल्यू विल बी पेग्ड, यानी कि attached, it will be attached to some external reference. External reference यानी कि कोई ऐसी चीज जो कि डायरेक्टली इससे एसोसिएट नहीं है, राइट। तो अब जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि एक स्टेबल कॉइन है, उसने अपनी वैल्यू डॉलर के साथ पेग कर ली, तो डॉलर की वैल्यू ऊपर जाएगी तो स्टेबल कॉइन की वैल्यू ऊपर जाएगी, डॉलर की वैल्यू अगर नीचे जाएगी तो स्टेबल कॉइन की वैल्यू नीचे जाएगी। तो stable coin pegging their value to currency like US dollar, या फिर वो अपने प्राइस को गोल्ड के साथ भी कनेक्ट कर सकते हैं। ये स्टेबल कॉइन है, इसने अपने वैल्यू को गोल्ड के साथ कनेक्ट कर दिया, गोल्ड का यूनिट है एयू, राइट। तो अगर गोल्ड का भाव ऊपर जाएगा तो स्टेबल कॉइन का भाव ऊपर जाएगा, गोल्ड का भाव नीचे जाएगा तो स्टेबल कॉइन का भाव नीचे जाएगा, राइट। तो स्टेबल कॉइन अपनी वैल्यू कैसे करते हैं, पेग कर लेता है तो एन एक्सटर्नल रेफरेंस दोस्तों। So stable coin price stability via collateralization, backing.
और थ्रू एल्गोरिथमिक मैकेनिज्म अपनी प्राइजेस को स्टेबिलाईज कर देता है दोस्तों, राइट। स्टेबिलाईज रखता है अपने प्राइजेस को। Three categories of stable coins है, right, all based on their working mechanism. Fiat collateralised stable coin, यानी कि इसके अंदर कैसा है कि fiat collateralised stable coin maintain a fiat currency reserve, यानी कि वो स्टेबल कॉइन की वैल्यू बेस्ड अपॉन एक करेंसी के रिजर्व के ऊपर है, तो ये रिजर्व की वैल्यू ऊपर जाएगी तो उसकी वैल्यू ऊपर जाएगी, जैसे for example US dollar, right. तो जो आपका लिब्रा है ये फिएट कोलैटरलाइज्ड स्टेबल कॉइन होने वाला है दोस्तों, राइट। ये प्रकार से आपको चीज मालूम होनी चाहिए, ठीक है। उसके अलावा क्रिप्टो कोलैटरलाइज्ड स्टेबल कॉइन का मतलब क्या होता है, they are backed by other crypto currencies. And non collateralised algorithmic stable coin का मतलब क्या होता है, they don't have any reserve but include a working mechanism, कोई इनका ये नहीं होता है दोस्तों। तो ये आपके तीन प्रकार के स्टेबल कॉइन्स हो सकते हैं। तो आपको मैंने ये समझाया कि दोस्तों स्टेबल कॉइन क्या होता है, और जो आपको ये करा जाता है स्टेबल कॉइन को पेग करा जाता है विद एन एक्सटर्नल रेफरेंस, उसका मतलब क्या होता है ये भी मैंने आपको बताया। तो आपको यहाँ पर क्लियरली समझ में आ रहा है दोस्तों कि फेसबुक का जो लिब्रा है वो फिएट कोलैटरलाइज्ड स्टेबल कॉइन था। सारा का सारा डिटेल मैंने आपके सामने यहाँ पर रख दिया है दोस्तों, राइट। यहाँ पर क्लियर तरीके से लिखा है कि it is going to be backed by dollar. तो जैसे ही हमने यहाँ पर लिख दिया कि it is going to be backed by dollar, और यहाँ पर हमने लिख दिया है फिएट कोलैटरलाइज्ड स्टेबल डॉलर के अंदर जो रिजर्व रखा जाता है वो डॉलर वगैरह का रखा जाता है, यानी कि Libra is fiat collateralised stable coin दोस्तों। बहुत सारे कोर्सेज आपके लिए लॉन्च कर रहे हैं दोस्तों, लॉन्च कर चुके हैं, बहुत सारे कोर्सेज खत्म कर दिए हैं, बहुत सारे कोर्सेज स्टार्ट कर दिए हैं, बहुत सारे कोर्सेज आगे स्टार्ट करेंगे। Unacademy पे आइए दोस्तों, आपका प्रिपरेशन बहुत सही डायरेक्शन के अंदर चलेगा। जितना मजा आपको इस लेक्चर के अंदर आ रहा है उतना ही मजा आपको मेरे से Unacademy के प्लेटफॉर्म पे पढ़ने में आएगा। जब मैं आपको इकोनॉमिक्स पढ़ाऊंगा प्यार हो जाएगा दोस्तों सब्जेक्ट से, Current Affairs पढ़ाऊंगा, मेंस की आंसर राइटिंग करवाऊंगा, ए टू जेड बहुत सारी चीजें करवाने वाला हूं दोस्तों, right. So with this we'll bring this lecture to an end. We'll meet again tomorrow. Thank you very much for your active participation. Do like and share this session. All the very best and Jai Hind दोस्तों।